शादी शुदा महिला को पटाने के उपाय। औरत को पटाने के उपाय। दोस्तों, वैसे तो हम आपको बता दें कि आजकल हर किसी लड़के का ये सपना होता है कि वो किसी शादीशुदा औरत को पटाए और उसके साथ इश्क लड़ाए, और आजकल ये सब बहुत ही अधिक चल रहा है। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। इसका बहुत बड़ा कारण आपका इंटरनेट है, जिसके अंदर आपको कुछ भी परोस दिया जाता है और उसके बाद इंसान की मानसिकता ही वही हो जाती है। यदि आप इंटरनेट पर देखोगे तो आपको पता चलेगा कि लड़का भाभी से प्यार कर बैठा और दोनों के अंदर पहले गहरी दोस्ती हुई, फिर प्यार के अंदर बदल गई। असल में हम और तेजी से व्यभिचारी होते जा रहे हैं। पहले तक मैं भी आपके जैसी ही सोच का था, लेकिन उसके बाद मैंने खुद के अंदर काफ़ी कुछ सुधार किया और अब मैं इन सब चीज़ों से अलग हो गया। तो इस लेख के अंदर है औरत को पटाने के तरीके के बारे में बताने वाले हैं, लेकिन हम किसी भी तरह से अधर्म का समर्थन नहीं करते हैं। किसी शादीशुदा औरत के साथ संबंध को बनाना पाप माना गया है, तो हम इसका समर्थन नहीं करते हैं। और इस लेख का मकसद सिर्फ इतना है कि आपको जानकारी मिल जाए। जब आप एक शादीशुदा औरत से संबंध बनाते हैं तो इसको अवैध संबंध के नाम से जाना जाता है। भारत के लोग भी धीरे धीरे विदेशी संस्कृति के अंदर प्रवेश होते जा रहे हैं। आप इस बात को समझ सकते हैं और यही आपके लिए सही होगा। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। और यदि आप भी किसी औरत को पटाना चाहते हैं तो इसके लिए हम आपको कुछ टिप्स आपको बताने वाले हैं, लेकिन आपको ये सब सावधानी से करना होगा, क्योंकि किसी औरत को यदि आप एक बार पटा लेते हैं तो इसके चक्कर में आपको जेल तक जाना हो सकता है और आप बहुत ही बड़ी समस्या के अंदर फंस सकते हैं। इसलिए आप जो कुछ करते हैं सब कुछ आपको सोच और समझकर ही करना होगा, वरना आपकी हालत काफ़ी ख़राब हो सकती है। आपको इसके बारे में पता होना चाहिए और आप इस बात को अच्छी तरह से समझ सकते हैं। दोस्तों, आपको बता दें कि औरतें आमतौर पर दो प्रकार की होती हैं। पहली जो कि काफ़ी अधिक समझदार होती हैं, आप उनको चाहकर भी नहीं पटा सकते हैं। आप चाहे कितनी भी कोशिश करें वह आपसे पट नहीं पाएंगी और उल्टा आपकी पिटाई करवा सकती हैं। तो इस तरह की औरतों पर ट्राई करने का कोई भी फ़ायदा नहीं होता है, क्योंकि इस तरह की औरतें सिर्फ दिल से फैसले नहीं लेती हैं, ये अपने दिमाग का भी इस्तेमाल करती हैं। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए, तो इस तरह की औरतों से आपको बचकर रहना चाहिए।
दूसरी किस्म की औरतों के ऊपर आपको ट्राई करना चाहिए। यह आमतौर पर बैड लड़कों को सबसे अधिक समझती हैं। इनको दुनियादारी के बारे में ठीक से समझ नहीं होती है और जो दिखता है वही बिकता है वाली बात इनके ऊपर लागू होती है, तो आप इनको बहुत ही आसानी से पटा सकते हैं और इनको पटाने के लिए आपको कोई अधिक मेहनत करने की ज़रूरत नहीं होती है। आप इस बात को समझ सकते हैं और यही आपके लिए सही होगा। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। तो दूसरी प्रकार की औरतों के लिए हम आपको कुछ टिप्स दे रहे हैं, आप उन टिप्स का यूज़ कर सकते हैं और उनके बाद इन औरतों को पटा सकते हैं। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं और यही आपके लिए सही होगा। पर्सनैलिटी को बेहतर बनाने के बारे में आपको विचार करना चाहिए। दोस्तों, यदि आप किसी औरत को पटाना चाहते हैं जो कि दुनिया के दिखावे के अंदर यकीन करती है, तो आपको सबसे पहले यही काम करना होगा। आपको अपनी पर्सनैलिटी को काफ़ी बेहतर बनाना होगा। अब आपके दिमाग के अंदर आता होगा कि आप अपनी पर्सनैलिटी को बेहतर आप किस तरह से बना सकते हैं, तो आपको इसके लिए कई काम करने पड़ सकते हैं। सबसे पहले तो आपको अच्छे कपड़ों पर ध्यान देना होगा। आपको बेहतरीन कपड़े पहनने होंगे। इसके लिए आप कुछ जोड़ी कपड़ों की खरीद सकते हैं जो कि आपके ऊपर सूट करने का काम करते हैं। इस तरह के कपड़े होने चाहिए कि एक पल में हर कोई आपको देखता रह जाए। इसके अलावा आपको अपनी हेयर स्टाइल वगैरह पर अधिक ध्यान देना चाहिए। कुल मिलाकर हम ये कह सकते हैं कि आपको अपने आप के ऊपर ध्यान देना होगा। पर्सनैलिटी का मतलब यही है कि आपको अपने लुक पर अधिक ध्यान देना होगा। यदि आप अपने लुक पर अधिक ध्यान देते हैं तो फिर यह सबसे बेस्ट हो सकता है। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए आप कैसे दिखते हैं। ये औरत को पटाने में काफ़ी अधिक मायने रखता है। यदि आपकी पर्सनैलिटी काफ़ी ख़राब है तो आपको इसके बारे में सोचना होगा और इसके अंदर सुधार करना होगा। तो पहला काम यही है, आप खुद को अच्छा दिखाने के लिए हर संभव प्रयास करें, तभी आपके लिए सही होगा। आप इस बात को समझ सकते हैं। यदि आप दिल के अच्छे हैं तो यह अच्छाई हर लड़की महसूस नहीं कर सकती है। वह बस आपके ऊपरी हिस्से को देखेगी, अंदर आप चाहे कैसे भी हो यह मायने नहीं रखता है। लेकिन यदि कोई महिला आपके अंदर की अच्छाई को महसूस कर लेती है तो जाहिर तौर पर वह आपसे प्यार किए बिना नहीं रह सकती। लेकिन आपको ये भी बता दें कि इस तरह की महिलाओं का मिलना काफ़ी कठिन होता है। आप इस बात को समझ सकते हैं। पर्सनैलिटी को बेहतर बनाने के लिए अच्छे और सुडौल शरीर को बनाना होगा जो कि आपको एक तरह से अच्छा लुक देने का काम करता है। आप इस बात को समझ सकते हैं।
और यही आपके लिए सही होगा। आप इस बात को समझ सकते हैं। पर्सनैलिटी को बेहतर बनाने के लिए कुछ टिप्स होते हैं जिनकी मदद आप ले सकते हैं और उसके बाद खुद को अच्छा बना सकते हैं। इसके लिए आपको इंटरनेट का यूज़ करना चाहिए। औरत के निरंतर संपर्क में रहना जरूरी है। दोस्तों, यदि आप किसी औरत को पटाना चाहते हैं तो आपको सबसे पहला काम यही करना होगा। औरत के संपर्क में रहना सबसे अधिक जरूरी होता है। यदि आप औरत के संपर्क में नहीं हैं तो उसके बाद आप उसको नहीं पटा सकते हैं। अब इसके लिए आपको कुछ इस प्रकार के तरीके को निकालना होगा कि वह आपसे किसी ना किसी तरह से संपर्क बनाए रख सके। आपको इसके बारे में पता होना चाहिए, मतलब आपके पास एक प्रकार का बहाना होना चाहिए जिससे कि आप उस औरत से आसानी से संपर्क साध सकें। यदि आप किसी औरत को पटाना चाहते हैं और इसके लिए उसके साथ एक बार ही बात करते हैं तो इससे कोई भी फ़ायदा नहीं होने वाला है। आप इस बात को अच्छी तरह से समझ सकते हैं और ऐसा करने से आप उस औरत को पटाने में सफल नहीं हो सकते हैं। तो आपको सबसे पहले उससे बढ़िया संपर्क को बनाना होगा। पति के साथ खराब रिश्ते वाली महिला को पटाना काफ़ी आसान होता है। दोस्तों, यदि हम किसी महिला की बात करें तो आपको बता दें कि जिस महिला के अपने पति से काफ़ी खराब रिश्ते होते हैं उस महिला को पटाना आपके लिए काफ़ी आसान काम होता है। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं। वैसे भी जो महिला अपने पति से काफ़ी अधिक खुश है वह आपके पास क्या लेने आएगी, वह वैसे ही बस अपने पति की होकर रह जाएगी। लेकिन जो महिला अपने पति से खुश नहीं है और दोनों के बीच काफ़ी झगड़ा चल रहा है तो वह महिला आमतौर पर काफ़ी दुखी होती है और उसे प्यार चाहिए होता है। ऐसी स्थिति के अंदर वह आपके लिए कुछ भी करने की स्थिति के अंदर होती है। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं और यही आपके लिए सही होगा। दोस्तों, इसलिए यदि आप किसी औरत को पटा रहे हैं तो आपको उस औरत को टारगेट करना चाहिए जो कि अपने पति से खुश नहीं है या पति की उसके साथ बनती नहीं है। जिन औरतों का अपने पति के साथ अच्छा रिश्ता होता है उनको पटाना लगभग असंभव ही होता है। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं और यही आपके लिए सही होगा। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं। अक्सर बिना सही जानकारी के आप यदि किसी भी औरत के पीछे लगते हैं तो यह आपके लिए समय को बर्बाद करने वाला ही होगा, इसके सिवाय कुछ नहीं होगा। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं।
औरत की मदद करते रहें। दोस्तों, यदि आप किसी औरत को पटाना चाहते हैं तो उसकी मदद आपको करती रहनी चाहिए। ये सबसे अधिक जरूरी होता है। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। यदि आप उस महिला की मदद नहीं करते हैं तो फिर कोई भी फायदा नहीं होगा। अब आपके दिमाग के अंदर यह आता होगा कि आप किस तरह से मदद कर सकते हैं, तो इसके लिए आप कई तरीके उपयोग में ले सकते हैं। इसके बारे में हम आपको बता दें कि आप उसकी पैसों से मदद कर सकते हैं। इसके अलावा और भी बहुत सारे तरीके हैं जिसकी मदद से आप उसकी मदद कर सकते हैं। यदि आप उसकी मदद करते रहते हैं तो वह आपकी तरफ अपने आप ही अट्रैक्ट हो जाएगी। हालांकि इसके अंदर काफ़ी अधिक समय लग सकता है। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं और यही आपके लिए सही होगा। तो आप किसी तरह से उस औरत की मदद करते रहें, तभी आपको फ़ायदा होगा, वरना कोई भी फ़ायदा नहीं होगा। आप इस बात को समझ सकते हैं। एक बार यदि उस महिला को एहसास हो जाता है कि आपके अंदर कुछ खास है तो फिर वह आपके पास जरूरी आना चाहेगी। आप इस बात को अच्छी तरह से समझ सकते हैं और यही आपके लिए सही होगा। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं। गिफ्ट देना आपको नहीं भूलना चाहिए। दोस्तों, यदि आप किसी औरत को पटाना चाहते हैं तो आपको इसके लिए काफ़ी पैसा भी खर्च करना पड़ सकता है। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को अच्छी तरह से समझ सकते हैं। आप उनको गिफ्ट दे सकते हैं। इसका फ़ायदा ये होगा कि वह महिला धीरे धीरे आपको पसंद करने लग जाएगी। और ऐसा नहीं होता है कि आपने कोई एक उपहार दिया और वह आपकी हो गई। जब आप उसे कई उपहार दे देंगे तो वह अपने आप ही आपको लाइन देने लगेगी। ध्यान रहे, एक महिला जो कि अपने पति के साथ रिश्ते में खुश है वह आपके उपहार को लेगी ही नहीं। लेकिन यदि आप उपहार देते हैं तो वह यदि ले लेती है तो उसके बाद आपको समझ जाना चाहिए कि कहीं ना कहीं वह आपको काफ़ी अधिक पसंद करती है। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं और यही आपके लिए सही होगा। जब वो औरत आपको खुद ही लाइन देने लग जाती है तो उसके बाद आप आगे बढ़ सकते हैं और उसके बाद उस औरत का रिश्ता आपके साथ काफ़ी बेहतर हो जाएगा। लेकिन इसके लिए आपको काफ़ी पैसा खर्च करना पड़ सकता है। आप इस बात को समझ सकते हैं और यही आपके लिए सही होगा। व्हाट्सएप नंबर आप ले सकते हैं। यदि आप जिस महिला को पसंद करते हैं वह आपको जानती है तो उसके बाद आपको उसका व्हाट्सएप नंबर ले लेना चाहिए।
बस आपको इतना ही करना होगा और उसके बाद व्हाट्सएप पर आप उससे संपर्क को बनाए रख सकते हैं। यह एक काफ़ी अच्छा तरीका है। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं। व्हाट्सएप के ऊपर आप उसको कुछ रोमांटिक मैसेज भेज सकते हैं जिससे कि वह काफ़ी जल्दी ही इम्प्रेस हो जाएगी। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं। ये काफ़ी अच्छा आपके लिए रहेगा। उसके बाद यदि वो महिला भी आपको कुछ रोमांटिक मैसेज भेजती है तो फिर आपको समझ जाना चाहिए कि सब कुछ सही होने वाला है। आप इस बात को समझ सकते हैं और यही आपके लिए सही होगा। इस तरह से आप धीरे धीरे रोमांटिक हो सकते हैं और उसके बाद वह यदि बहुत अधिक रोमांटिक हो जाती है तो उसके बाद आप उससे मिल सकते हैं और अपना काम कर सकते हैं। लेकिन ये सब एक शादीशुदा महिला के लिए करना कोई आसान काम नहीं है। इसके अंदर काफ़ी अधिक समय लगता है। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं और यही आपके लिए सही होगा। महिला की केयर करना ना भूलें। दोस्तों, यदि आप किसी महिला को पसंद करते हैं तो वह यूं ही आपकी नहीं हो जाएगी। उसके लिए आपको काफ़ी अधिक मेहनत करनी होगी और उसकी केयर करनी होगी, तभी वह आपकी हो सकती है। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को अच्छी तरह से समझ सकते हैं। वैसे भी हर महिला यही चाहती है कि उसका साथी कुछ इस प्रकार का हो जो कि उसकी केयर करे, तो फिर आपको कुछ इस प्रकार के काम करने चाहिए जिससे कि उस महिला की केयर हो सके। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं। इसलिए आप जो कुछ भी करते हैं तो आपको उस महिला की केयर करना चाहिए। आप उसकी कई तरह से केयर कर सकते हैं, जैसे कि आप उस महिला की काम के अंदर मदद कर सकते हैं। यदि उसको किसी तरह से कोई समस्या है तो उसकी केयर कर सकते हैं। इसके अलावा आपको बता दें कि यदि वो विधवा महिला है या फिर उसका तलाक हो चुका है तो उसके बाद आपके लिए और ही अधिक सुनहरा मौका है। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं। जब आप किसी महिला की ठीक तरह से केयर करते हैं तभी तो उस महिला का दिल आपके ऊपर आता है। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं तो आपको केयर करने की ज़रूरत है। आप इस बात को समझ सकते हैं और यही आपके लिए सही होगा। दिखावा करने से आपको बचना चाहिए। दोस्तों, यदि आप किसी महिला को पटाना चाहते हैं तो फिर आपको दिखावा करने से बचना होगा। आप इस बात को अच्छी तरह से समझ सकते हैं। यदि आप दिखावा करना चाहते हैं तो फिर यह सही नहीं होगा। आपको पता होना चाहिए कि बड़ी उम्र की महिलाएं दिखावे को अच्छी तरह से समझ लेती हैं और उनको दिखावा करना पसंद नहीं होता है।
इसलिए आपको चाहिए कि आप दिखावा करना बंद करें और उनके सामने आपको उसी तरह से पेश आना चाहिए जिस तरह से आप खुद हैं। यदि आप दिखावा करते हैं तो इससे कोई भी फायदा नहीं होगा और आपकी चोरी पकड़ी जा सकती है। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं। इसलिए आप उनको उनके सामने सच बात करनी होगी और यह उनका विश्वास जीतने के लिए सबसे अधिक जरूरी होता है। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को अच्छी तरह से समझ सकते हैं। इसलिए बेहतर यही होगा कि आप उस महिला के सामने बिना दिखावे के ही आएं। यही सबसे अधिक जरूरी होगा। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं। रिस्पेक्ट करना ना भूलें। दोस्तों, जब किसी महिला की शादी हो जाती है तो वो हमेशा अपने पति से यही चाहती है कि वो उसकी रिस्पेक्ट करें। और शादी के बाद यदि महिला का पति उसे छोटी छोटी बातों पर मारता है तो फिर उसे काफ़ी परेशानी होने लग जाती है और उसके बाद महिला के मन से उसका पति उतर जाता है। आपको इसके बारे में पता होना चाहिए और आप इस बात को अच्छी तरह से समझ सकते हैं। इसलिए यदि आप किसी शादीशुदा महिला को पटाना चाहते हैं तो उसके बाद आपको उसकी रिस्पेक्ट करनी होगी। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं और यही आपके लिए सही होगा। इसलिए आपको एक शादीशुदा महिला की रिस्पेक्ट करना काफ़ी अधिक जरूरी होता है, जिससे कि उसको लगे कि हाँ, आप वास्तव में अच्छे हैं। याद रखें, महिलाओं के लिए छोटी छोटी बातें बहुत अधिक मायने रखती हैं। आप इस बात को समझ सकते हैं। यदि आप अपनी पत्नी को ऐसे ही ज़रा से गुस्से के अंदर कुछ भी बोल देते हैं तो उसके बाद वह आसानी से रोने लग जाएगी, क्योंकि महिलाएं अपने पति से इस तरह की अपेक्षाएं नहीं रखती हैं। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं और यही आपके लिए सही होगा। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। इसलिए हम तो आपको यही कहेंगे कि आपको यदि औरत को पटाना है तो उसके साथ आपको प्यार से बात करनी होगी, तभी आपको कुछ फ़ायदा हो सकता है। यदि आप उसके साथ प्यार से बात नहीं करते हैं तो उसके बाद किसी तरह का कोई फ़ायदा नहीं होगा और आप उसको पटाने में सफल नहीं हो पाएंगे। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं और यही आपके लिए सही होगा। रिस्पेक्ट दें और प्यार से यदि आप बात करते हैं तो आप उस महिला को आसानी से पटाने में सक्षम हो जाएंगे। इस तरह से आप महिलाओं से प्यार से बात करेंगे तो उसके बाद धीरे धीरे वह महिला भी आपको काफ़ी अधिक पसंद करने लग जाएगी। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और इस तरह से आप एक महिला को धीरे धीरे पटा सकते हैं।
फ्लर्ट करने की कोशिश भी कर सकते हैं। फ्लर्ट करना भी कुछ हद तक फायदेमंद हो सकता है। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को अच्छी तरह से समझ सकते हैं और यही आपके लिए सही होगा। वैसे यदि आप फ्लर्ट करते हैं तो यदि महिला पसंद करती है तो ही उसे जारी रखें, जिससे कि वह आसानी से पट जाएगा। लेकिन यदि आप किसी औरत से पहली बार मिल रहे हैं और पहली ही बार के अंदर यदि आप फ्लर्ट करना शुरू कर देते हैं तो इससे आपको फ़ायदा होने की बजाय नुकसान हो सकता है। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। इसलिए बेहतर यही होगा कि आप फ्लर्ट ना करें। इसलिए फ्लर्ट करने से पहले आपको ये देखना होगा कि महिला आपको लाइन दे रही है या नहीं दे रही है। यदि आपको महिला लाइन दे रही है तो उसके बाद आप फ्लर्ट करना शुरू कर सकते हैं। यदि आप ऐसे ही अंधेरे के अंदर तीर मारते हैं तो इसका कोई भी फ़ायदा नहीं होने वाला है। आप इस बात को अच्छी तरह से समझ सकते हैं और यही आपके लिए सही होगा। फ्लर्ट करना एक तरह से तभी सही हो सकता है जबकि आप कुछ अच्छा करते हैं, मतलब कि आप उस औरत को पसंद आ जाते हैं तो ही फ्लर्ट करना सही होगा, वरना आपको नुकसान हो सकता है और आपने जो भी मेहनत की है वह सब पर पानी फिर सकता है। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं। उसके बाद यदि फ्लर्ट करने के बाद भी औरत आपके साथ है तो इसका मतलब यह है कि वह आपको काफ़ी अधिक पसंद करने लगी है। आप इस बात को अच्छी तरह से समझ सकते हैं और यही आपके लिए सही होगा। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं। महिला की सुंदरता की तारीफ करना ना भूलें। दोस्तों, आपको पता ही होगा कि हर महिला के लिए आजकल एक तरह से ट्रेंड चल चुका है। हर महिला चाहती है कि वह सुंदर दिखे और इसके लिए वह कई तरह के क्रीम पाउडर वगैरह का उपयोग करती है। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। जिस औरत को आप पटाना चाह रहे हैं तो आपको उसकी सुंदरता की तारीफ जरूर ही करनी चाहिए। ये सबसे अधिक जरूरी हो जाता है। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को अच्छी तरह से समझ सकते हैं और यही आपके लिए सही होगा। जब आप उस महिला की सुंदरता की तारीफ करेंगे तो वह आसानी से आपको पसंद करने लगेगी। आप इस बात को समझ सकते हैं। इसलिए बेहतर यही होगा कि आप औरत की सुंदरता की तारीफ इतनी करें कि इसकी ज़रूरत हो। याद रखें, अधिक तारीफ करना सही नहीं होगा। यदि आप हर समय पर उसकी सुंदरता की तारीफ करने लग जाएंगे तो यह ओवर हो सकता है और औरत के मन में आपके प्रति गलत विचार आ सकते हैं और उसको ये लग सकता है कि अमुक इंसान उसे फंसाना चाहता है। तो आपको ये सब नहीं करना है। आप इस बात को समझ सकते हैं।
और यही आपके लिए सही होगा। तो आपको सुंदरता की तारीफ जरूर करनी चाहिए, लेकिन बेस्ट यही है कि सही तरीके से यदि तारीफ करेंगे तभी यह काम आएगी, नहीं तो कोई भी काम नहीं आएगी। अक्सर शादीशुदा औरतें होती हैं, वे आमतौर पर अपने पति से तारीफ सुनने को तरस जाती हैं और यही कारण है कि जब दूसरे इंसान उनकी तारीफ करते हैं तो उनको काफ़ी अधिक पसंद आता है। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। अपने कमिटमेंट को पूरा करें। दोस्तों, भले ही कोई महिला कितनी भी झूठी क्यों ना हो, वह भी हमेशा इस तरह के लड़के को काफ़ी अधिक पसंद करती है जो कि अपनी कही बात को पूरा करने में सक्षम होता है। और यदि आप इस तरह के इंसान हैं और यदि एक बार किसी औरत को इसका एहसास हो जाता है तो वह अपने आप ही आपको पसंद करने लग जाएगी। यह एक तरह से बहुत ही बड़ी बात होती है। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं। तो हम आपको यही कहेंगे कि आप अपने कमिटमेंट को पूरा करें। आप जो भी कहते हैं आपको उसको पूरा करना होगा। लेकिन इस तरह की चीज़ें आपको काफ़ी ऊंचा उठा सकती हैं, वहीं आपको एक बुरा इंसान भी साबित कर सकती हैं। आपको तब बोलने में सावधानी को बरतना होगा, तभी आपके लिए सही होगा। यदि आप बोलने में सावधानी नहीं बरतते हैं तो फिर आपके मुंह से कुछ भी निकल सकता है जिसको आप पूरा नहीं कर पाएंगे। इस तरह से आपको खुद को कंट्रोल करना होगा, तभी आपके लिए सही होगा, वरना आपको नुकसान हो सकता है। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं और यही आपके लिए सही होगा। वैसे भी आजकल अधिकतर झूठ बोलने वाले लोग मिलते हैं, तो फिर आपको एक बेहतरीन इंसान खुद को साबित करना होगा। वैसे आप जो कर रहे हैं वह आप गलत कर रहे हैं। अपने दिल की बात कहने में समय लगाएं और सोच समझ कर बोलें। दोस्तों, आप एक औरत को पटाना चाहते हैं तो आपको तुरंत ही कुछ दिनों बाद आपको उसको अपने दिल की बात को कह देना चाहिए। इस तरह से यदि आप करते हैं तो ये सही नहीं होगा। आप इस बात को समझ सकते हैं। इसका कारण यह है कि आप जिस महिला से अपने प्यार का इजहार कर रहे हैं, हो सकता है कि वह इसके लिए तैयार ना हो, और आप यदि उसे दिल की बात कह देते हैं तो वह अधिकतर केस के अंदर मना ही कर देगी। लेकिन यदि आपको लगता है कि अब महिला आपकी तरफ आकर्षित हो चुकी है तो फिर आपको अपने दिल की बात कह देनी चाहिए, तभी आपके लिए काफ़ी फायदेमंद होगा। तो आपको दिल की बात कहने का एक उचित समय निकालना चाहिए, तभी आपको अपने दिल की बात कहनी चाहिए। यदि आप उचित समय नहीं निकाल पाते हैं तो फिर आपको अपने दिल की बात नहीं कहनी चाहिए। वैसे आपको पता चल ही जाएगा कि औरत आपसे क्या चाहती है।
यदि वह आपको चाहती है तो फिर आपको उसको दिल की बात को बताने में कोई परहेज नहीं करना चाहिए, आप इस बात को समझ सकते हैं। और यदि आपको लगता है कि महिला आपकी बात नहीं मानेंगी तो आपको उसे कुछ नहीं करना चाहिए। फ्रेंडशिप करने के बारे में बोलें। दोस्तों, आपको ये पता होना चाहिए कि प्यार की शुरुआत फ्रेंडशिप से ही होती है। तो आपको सबसे पहले औरत के साथ एक तरह से फ्रेंडशिप करनी होगी और फ्रेंडशिप के लिए हो सकता है कि वह आपकी बात मान जाए। उसके बाद आपको करना यह है कि आपको एक फ्रेंड के तौर पर उसकी मदद करनी होगी और जब आप उसकी फ्रेंड की तरह मदद करेंगे तो हो सकता है कि उसके मन के अंदर किसी तरह का प्यार पनप जाए। अक्सर यदि आपकी आदतें महिला को पसंद आती हैं तो उसके बाद वह आपसे अपने आप ही प्यार करने लग जाता है। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं और यही आपके लिए सही होगा। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं। जब आप अपने फ्रेंडशिप को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाते हैं तो उसके बाद आपको काफ़ी अधिक मेहनत करनी होगी और औरत की हर तरह से मदद करनी होगी। तो हो सकता है कि उसके दिल के अंदर आपके लिए प्यार पैदा हो जाए। तो आप ये कर सकते हैं और इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को अच्छी तरह से समझ सकते हैं और यही आपके लिए सही होगा। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। औरत को पटाने के उपाय संतुष्टि आई की खोज करें। दोस्तों, यदि आप किसी शादीशुदा महिला को पटाना चाहते हैं तो आपको उसकी संतुष्टि की खोज करनी होगी। मतलब आपको ये भी देखना होगा कि कौन महिला है जो कि अपने पति से खुश नहीं है या फिर वो पति उसको पूरी तरह से संतुष्ट नहीं कर पाता है। इस तरह की महिला को आप काफ़ी आसानी से पेटा सकते हैं। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं। तो यदि महिला संतुष्ट नहीं है तो वह जल्दी ही पट जाएगी, क्योंकि वह आपके साथ संबंध बनाना चाहेगी, इसलिए बार बार आपको अपने पास बुलाने की कोशिश करेगी। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। वहीं यदि महिला अपने पति से खुश है और उसकी इच्छा पूरी होती है तो फिर यह नहीं हो सकता है, क्योंकि वह बस अपने पति को ही पसंद करेगी। आप इस बात को समझ सकते हैं और यही आपके लिए सही होगा। मतलब यही है कि जो महिला अपने पति से खुश नहीं है उसको पटाना आपके लिए काफ़ी आसान हो जाता है। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं और यही आपके लिए सही होगा। दोस्तों, आपको ये भी पता होना चाहिए कि महिलाओं के अंदर काम भाव पुरुष से अधिक होता है। ऐसी स्थिति के अंदर महिला जब काम भाव से जलती है तो उसको पटाना और अधिक आसान हो जाता है।
और आप इस बात को अच्छी तरह से समझ सकते हैं और यही आपके लिए सही होगा। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। वैसे आपको महिला की बातों से ही पता चल जाएगा कि महिला काम से संतुष्ट है या नहीं है। यदि वह काम से संतुष्ट नहीं होगी तो बार बार आपके साथ रोमांटिक बातें करने के बारे में सोचेगी और इसी तरह की बात करना चाहेगी। तो इस तरह से आप उसके दिल के भावों को समझ सकते हैं। खुद लाइन देने से पहले महिला के इशारों का इंतजार करें। दोस्तों, शादीशुदा महिला को आप खुद किसी तरह की लाइन आपको नहीं देनी चाहिए। यदि आप महिला को खुद ही लाइन दे रहे हैं तो ये गलत है। इससे आपके रिश्ते को नुकसान हो रहा है। बस आप इस बात के लिए इंतजार करें कि कब वो महिला आपको लाइन दे। बस यदि महिला आपको लाइन दे रही है तो उसके बाद आप भी अपनी शुरुआत कर सकते हैं। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं। यदि महिला खुद चलाकर आपको लाइन दे रही है तो बेहतर यही होगा कि आप उसके साथ आगे बढ़ सकते हैं, जिससे पता चल जाता है कि उसके मन के अंदर आपके प्रति काफ़ी अधिक प्यार हो सकता है। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं। इसलिए आपको महिला को लाइन देने से पहले उसके इशारों का इंतजार करना। औरत से रोमांटिक बातें करें। दोस्तों, आपको बता दें कि औरत को रोमांटिक बातें करना काफ़ी अधिक पसंद होता है। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं। तो वैसे तो हर महिला को रोमांटिक बातें करना पसंद होता है, लेकिन वे हर किसी से रोमांटिक बातें नहीं करती हैं। वैसे वे आमतौर पर उन इंसानों से ही रोमांटिक बातें करती हैं जिनको वे पसंद करती हैं। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और यदि आप रोमांटिक बातें करने की कोशिश करती हैं और महिला आपसे रोमांटिक बातें करने लग जाती है तो फिर आपको समझ जाना चाहिए कि महिला आपको काफ़ी अधिक पसंद करती है और आप उसके साथ रोमांटिक बातें करना जारी रख सकते हैं। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं और यही आपके लिए सही होगा। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए क्योंकि महिलाओं को भी रोमांटिक बातें करने में काफ़ी अधिक मज़ा आता है। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं और यही सही होगा। अक्सर कुछ महिलाओं को तो पूरी तरह से गंदी बातें करना काफ़ी अधिक पसंद आता है। औरत की बातों पर ध्यान दें। दोस्तों, यदि आप किसी औरत को पटाना चाहते हैं तो आपको ये काम भी करना होगा, जिससे कि उस औरत की नज़रों के अंदर आपकी वैल्यू काफ़ी अधिक बढ़ जाएगी। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं।
इसके लिए आपको करना यह है कि औरतों के पास वैसे तो बहुत सारी बातें होती हैं, तो वह आपको बहुत सारी बातें सुनाती है। तो फिर आपको करना यह है कि उन बातों को ध्यान से सुनना होगा। ऐसा लगना चाहिए कि आप उनकी बातों को सुनने में दिलचस्पी ले रहे हैं। यही आपके लिए सही होगा। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं। यदि आप ऐसा करते हैं तो वह हर बार आपको अपने दिल की बात बताए बिना नहीं रह पाएगी। आप इस बात को समझ सकते हैं और यही आपके लिए सही होगा। इस तरह से धीरे धीरे आप उस औरत के साथ जुड़ते ही चले जाएंगे। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और कुल मिलाकर उसके बाद हो सकता है कि वो आपको पसंद करने लग जाए। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं। वैसे भी औरतें हमेशा इस प्रकार के प्रेमी को पसंद करती हैं जो कि आमतौर पर उनकी बातों को ध्यान से सुनता है। वे इस प्रकार के प्रेमी को सुनना पसंद नहीं करती हैं जो कि उनकी बातों को ध्यान से सुनने की बजाय इग्नोर करता है। महिला के साथ जरूरी बात शेयर करें। दोस्तों, जैसा कि हमने आपको ऊपर बताया कि महिला को सबसे पहले आपको एक दोस्त के रूप में रखना होगा। यही सबसे अधिक जरूरी होगा। जब आप दोस्त के रूप में आप महिला को रखोगे तो काफ़ी अधिक फ़ायदा होगा और उसके बाद आप महिला के साथ जरूरी बातों को धीरे धीरे शेयर कर सकते हैं। जब आप धीरे धीरे जरूरी बातों को शेयर करेंगे तो उसके बाद महिला धीरे धीरे आपके प्रति आकर्षित हो जाएगी। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं और यही आपके लिए सही होगा। जब आप उनके सामने अपनी कुछ सीक्रेट बातें शेयर करेंगे तो धीरे धीरे आपके प्रति उस महिला का विश्वास बढ़ने लग जाएगा। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं और यही सबसे अधिक जरूरी होगा। एक बार जब आप महिला के विश्वास को जीत लेते हैं तो उसके बाद सब कुछ सही हो जाएगा। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। तो जरूरी बातों को उस महिला को बताएं, लेकिन याद रखें इस प्रकार की महिला होनी चाहिए जो कि आपकी जरूरी बातों को हर किसी को नहीं बताए, नहीं तो आपको ही नुकसान हो सकता है। आप इस बात को समझ सकते हैं। अब आपके दिमाग के अंदर यह आता होगा कि आप महिला को क्या शेयर कर सकते हैं। तो इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें हो सकती है जिनको आप शेयर कर सकती हैं, जैसे कि आपकी गुप्त बातें हो सकती हैं। लेकिन ऐसी कोई चीज़ शेयर ना करें जो कि आपको नीचा दिखाने वाली हो, नहीं तो रिश्ता बनने की बजाय पहले ही बिगड़ जाएगा। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं।
महिला के काम की तारीफ करना ना भूलें। दोस्तों, यदि आप किसी महिला को पटाना चाहते हैं तो आपको उसके काम की तारीफ करना ना भूलना चाहिए। आप इस बात को अच्छी तरह से समझ सकते हैं। तो इसके अंदर आपको करना यह है कि आप महिला की तारीफ जरूर करें। एक महिला आमतौर पर पुरुष की तुलना में काफ़ी अधिक मेहनती होती है। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं। जैसे कि हमने अक्सर देखा है कि महिलाएं सबसे पहले घर का काम करती है और उसके बाद ऑफिस या नौकरी करने के लिए जाती है, तो हर महिला चाहती है कि उसके काम की तारीफ होनी चाहिए, लेकिन अक्सर ऐसा कम ही होता है। यदि आप किसी महिला को पटाना चाहते हैं तो फिर आपको चाहिए कि आप उस महिला के काम की तारीफ करें। ये सबसे अधिक जरूरी होता है। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं और यही आपके लिए सही होगा। यदि आप उस महिला के काम की तारीफ नहीं करते हैं तो एक तरह से उसके मन में टीस रहती है। हर महिला को उसके काम की तारीफ सुनना काफ़ी अधिक पसंद होता है। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं। तो आप महिला की कई चीज़ों की तारीफ कर सकते हैं। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और यही आपके लिए सही होगा। आप इस बात को समझ सकते हैं। इसके अंदर आप कई सारी चीज़ों को कर सकते हैं। ऐसा आपको नहीं करना चाहिए कि आप कुछ ज़्यादा ही तारीफ कर देते हैं। असल में आपको इस प्रकार से तारीफ करनी होगी कि उसके अंदर किसी भी तरह से बनावटीपन नहीं लगना चाहिए। यदि उसके अंदर बनावटीपन लगता है तो फिर कोई भी फायदा नहीं होगा। मतलब आपको इस प्रकार से तारीफ करनी होगी जो कि पूरी तरह से रियल लगनी चाहिए, तभी आपको काफ़ी फायदा होगा सकता है और जिसकी वजह से ये भी हो सकता है कि महिला आपको पसंद करने लग जाए। आप इस बात को समझ सकते हैं। औरत को पटाने के उपाय महिला की फीलिंग को वैल्यू देना जरूरी है। दोस्तों, आपको बता दें कि यदि कोई महिला आपको पसंद करती है तो इसका कुछ कारण होता है और इसके लिए सबसे बड़ा कारण होता है कि कुछ महिलाएं अपने पति के अधारा सताई हुई होती है। मतलब उनका पति उनको काफ़ी अधिक परेशान करता है। आप इस बात को समझ सकते हैं। और पति से परेशान होने की वजह से वे अपनी फीलिंग को दूसरों को शेयर करती हैं। और यही वजह है कि यदि कोई महिला आपको फीलिंग को बता रही है तो आपको उसको वैल्यू देना काफ़ी ज़रूरी होता है। इसका मतलब यह है कि आपको उस फीलिंग को ध्यान से सुनना चाहिए। ये सबसे अधिक ज़रूरी हो जाता है। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं।
और यही आपके लिए सही होगा। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। जब आप उस महिला के फीलिंग की कदर करते हैं तो आप दोनों के बीच काफ़ी अधिक विश्वास बढ़ता है। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को अच्छी तरह से समझ सकते हैं। और यही आपके लिए सही होगा। इसलिए आपके लिए बेहतर यही होगा कि आप महिला की फीलिंग को वैल्यू दे। आप इस बात को समझ सकते हैं और यही आपके लिए सही होगा। आप इस बात को समझ सकते हैं। एक तरह से इसकी वजह से अपनापन बढ़ता है। आप इस बात को समझ सकते हैं। वैसे भी हर महिला यही चाहती है कि उसके जीवन के अंदर एक इस प्रकार का इंसान आए जो कि उसके फीलिंग को समझे। आप इस बात को समझ सकते हैं और यही आपके लिए सही होगा। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। शॉपिंग करने के लिए लेकर जाए। दोस्तों, आप किसी शादीशुदा महिला को शॉपिंग पर लेकर जा सकते हैं। यदि वह आपके काफ़ी क्लोज आ गई है तो उसके बाद आप उसको शॉपिंग के लिए लेकर जा सकते हैं। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं। मतलब यही है कि आप उनको शॉपिंग के लिए लेकर जाएं। इसके अंदर आपको कुछ पैसा खर्च करना होगा। वैसे भी आपको बता दें कि शादीशुदा महिलाओं को शॉपिंग करना काफ़ी अधिक पसंद करती हैं। आप उनको किसी दिन लेकर जा सकते हैं और उसके बाद कुछ चीज़ों को उसको खरीद कर दे सकते हैं। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं। शॉपिंग करना उसको काफ़ी अधिक पसंद था। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं। इस तरह से आप महिला के और अधिक करीब जा सकते हैं और आप दोनों के बीच काफ़ी कुछ हो सकता है। लेकिन आपको ये पता होना चाहिए कि यदि आप उसको शॉपिंग के लिए लेकर जाते हैं तो संभव नहीं है कि वह आपके साथ फिजिकल हो जाए। ये भी हो सकता है कि आपकी कमाई व्यर्थ में ही खर्च हो जाए। तो आपको सब कुछ सोच समझ कर ही करना होगा। आप इस बात को समझ सकते हैं। महिला की पसंद और नापसंद के बारे में जानें। दोस्तों, यदि आप किसी शादीशुदा महिला को पटाना चाहते हैं तो आपको उसकी नापसंद और पसंद के बारे में आपको अच्छी तरह से पता कर लेना चाहिए, तभी यह आपके लिए काफ़ी अच्छी तरह से काम करेगा। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं और यही आपके लिए सही होगा। जो काम महिला पसंद करती है आपको वही काम करना चाहिए और जो काम महिला पसंद नहीं करती है आपको उस काम को नहीं करना चाहिए। आप इस बात को समझ सकते हैं और यही आपके लिए सही होगा। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। मतलब यही है कि यदि कोई काम महिला पसंद करती है तो आपको उस काम को करना चाहिए।
यदि आप उन कामों को करते हैं जिससे कि महिला पसंद नहीं करती है तो आपका प्यार परवान चढ़ने से पहले ही खत्म हो जाएगा। आप इस बात को समझ सकते हैं। इसके अलावा आपको महिला की खुद की पसंद के बारे में जान लेना चाहिए, जैसे कि वह क्या खाना और पीना पसंद करती है और क्या खाना और पीना पसंद नहीं करती है, ताकि आप कुछ उसकी पसंद की चीज़ों को आप खिला सकते हैं, जो कि उसके लिए काफ़ी अच्छा साबित होगा। आपको बता दें कि महिला की पसंद काफ़ी अधिक मायने रखती है, इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप उस महिला को उसकी पसंद की चीज़ों को लाकर दे सकते हैं जो कि उसे काफ़ी अधिक पसंद आता है। आप इस बात को समझ सकते हैं और यही आपके लिए सही होगा। औरत को पटाने के उपाय। क्या गजब ढा रही हो आज, बहुत खूबसूरत लग रही हो। दोस्तों, आपको इस बात को पता होना चाहिए कि हर महिला हो या फिर औरत हो, सबको खूबसूरत कहलाना काफ़ी अधिक पसंद होता है। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं। तो आप जब उस महिला के सामने जाते हैं तो उसकी सुंदरता की तारीफ करें और तारीफ के रूप में आप बोल सकते हैं कि आप क्या गजब ढा रही हैं, या फिर आप ये बोल सकते हैं कि आप तारीफ के रूप में एक शायरी को, यदि आप खुद शायरी बना सकते हैं तो ठीक है, लेकिन यदि नहीं बना सकते हैं तो आपको सुंदरता पर इंटरनेट पर अनेक शायरी मिल जाती हैं। आप उसके सामने यह शायरी बोल सकते हैं। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं और यही आपके लिए सही होगा। तो दोस्तों, सुंदरता की तारीफ करना आपको नहीं भूलना चाहिए। आप इस बात को समझ सकती हैं और यही आपके लिए सही होगा। इस तरह से यदि आप महिला की सुंदरता की तारीफ करते हैं तो वह अपने आप ही आपको पसंद करने लग जाएगी। आप इस बात को समझ सकते हैं। आपको पता है कि तारीफ सुनने के लिए ही तो महिला घंटों आईने के सामने बैठती हैं। आप इस बात को समझ सकते हैं और यही आपके लिए सही होगा। इसलिए आपको महिला की खूबसूरती की तारीफ करना सबसे अधिक जरूरी होता है। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को अच्छी तरह से समझ सकते हैं और यही आपके लिए सही होगा। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं। यही आपके लिए सही होगा। समय समय पर औरत से मिलते रहें। देखिए, यदि आप किसी शादीशुदा औरत को पटाने पर विचार कर रहे हैं तो आपको सबसे पहला काम ये करना होगा कि बार बार आपको उससे मिलते रहना होगा। यही सबसे अधिक जरूरी चीज़ होती है। यदि आप बार बार मिलते रहेंगे तो असल में ये कहावत यहाँ पर भी लागू होती है कि जो दिखता है वही बिकता है।
इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं। इसलिए आपको महिला से मिलते रहना चाहिए। यदि आप महिला से मिलते रहते हैं तो एक याद उसके मन के अंदर भी बसी रहती है ताकि धीरे धीरे आपका जो प्यार है वह परवान चढ़ सके। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं और यही आपके लिए सही होगा। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और यही आपके लिए सही होगा। तो दोस्तों, अब आप मिलने के लिए क्या बहाने निकालेंगे यह आपके ऊपर निर्भर करता है। इसके अलावा यदि आप बहाने नहीं निकाल सकते हैं तो कम से कम आपको नज़र तो आ ही जाना चाहिए। इस तरह से आप अपने प्यार को काफ़ी आगे तक लेकर जा सकते हैं। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। यदि आप अपने प्यार को आगे लेकर जाते हैं तो आपको ये करना होगा। मोबाइल नंबर लेकर बातचीत शुरू करें। दोस्तों, आपको बता दें कि आपको जिस महिला को पटाना है वह पहले की तुलना में काफ़ी आसान हो चुका है। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं। आपके महिला का किसी तरह से मोबाइल नंबर हासिल करना होगा। एक बार यदि आप मोबाइल नंबर हासिल कर लेते हैं तो उसके बाद फ़ोन पर आप बातें कर सकते हैं। पहले आपको नॉर्मल बातें करनी होगी और उसके बाद आप रोमांटिक बातें कर सकते हैं। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। इस तरह से जब आप रोमांटिक बातें करने लग जाएंगे तो उसके बाद महिला आपको अपने आप ही मिलने के लिए बुलाने लगेगी। आप इस बात को समझ सकते हैं। इस तरह से महिला को आप इम्प्रेस कर सकते हैं और फ़ोन की मदद से यदि आप उसके संपर्क में रहते हैं तो वह जल्दी ही आपकी हो जाएगी। वैसे आपको नंबर लेने में सावधानी बरतनी चाहिए। यदि आप नंबर ले रहे हैं तो फिर आपको चाहिए कि आप पहले आप उसको इम्प्रेस करें और उसके बाद नंबर लें, तो वह आपको काफ़ी आसानी से नंबर दे देगी, वरना तो वह आपको अपना नंबर भी नहीं देगी। महिला को पटाने के लिए सुबह शाम मैसेज करें। दोस्तों, यदि आप किसी महिला को पटाना चाहते हैं तो आपको ये सब भी करना होगा। ये सब आपके लिए सबसे अधिक जरूरी होता है। आप महिला को सुबह उठने के बाद एक प्यारा सा गुड मॉर्निंग मैसेज भेज सकते हैं। इसके अलावा यदि महिला को जोक्स वगैरह पसंद हैं तो आप उनको भी महिला को भेज सकते हैं। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और शाम को भी आप महिला को गुड नाइट मैसेज भेज सकते हैं। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं। जब आप ये मैसेज भेजेंगे तो यह एक तरह की केयर होती है। कुछ दिन जब आप ये करेंगे तो महिला को यह एहसास हो जाएगा आप उस महिला की कितनी अधिक केयर करते हैं।
बस आपको यही करना होगा। केयर करवाना हर महिला चाहती है। महिला चाहती है कि उसकी अच्छे से केयर होनी चाहिए। आप इस बात को समझ सकते हैं और यही आपके लिए सही होगी। इस तरह से यदि आप महिला को अच्छे अच्छे मैसेज भेजोगे तो वह आसानी से आपकी ओर इम्प्रेस हो जाएगी। आप इस बात को समझ सकते हैं और उसके बाद आप अपने रिश्ते को आगे बढ़ा सकते हैं। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। अपनी गलती के लिए माफ़ी मांगें। दोस्तों, हर महिला इस प्रकार के साथी को हमेशा ही पसंद करती हैं जो कि अपनी गलती के लिए माफ़ी माँगता हो। वैसे तो हम आपको ये कहते हैं कि आपको कोई भी गलती नहीं करनी चाहिए, लेकिन उसके बाद भी यदि आप गलती करते हैं तो फिर आपको समस्या हो सकती है। इसलिए यदि आपकी कोई भी गलती वो महिला पकड़ लेती है तो आपको माफ़ी मांगनी चाहिए ताकि आपका रिश्ता बचा रहे। आप इस बात को समझ सकते हैं। यदि आप माफ़ी मांगते हैं तो महिला के सामने आपका कद अपने आप ही बढ़ जाएगा। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं। तो हम तो आपको सिर्फ इतना ही कहेंगे कि आपको सावधानी से पेश आना होगा। इस तरह की कोई भी गलती आपको नहीं करनी होगी जिससे कि महिला के मन में आपके प्रति नफरत पैदा हो। आप इस बात को समझ सकते हैं और यही आपके लिए सही होगा। अपने विचारों के अंदर बदलाव करें, महिला के विचारों की समानता में आएं। दोस्तों, विचार सबसे अधिक महत्वपूर्ण हैं। दोस्तों, महिलाएँ दो तरह की होती हैं, एक आज़ाद ख्यालों वाली और दूसरी लोयल। दोस्तों, जो महिला धर्म और कर्म में भरोसा करती हैं और हमेशा अपने पति के प्रति वफादार होती हैं। आप उनके पीछे नष्ट भले ही कर दें, लेकिन इससे कोई भी फायदा नहीं होने वाला है। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को अच्छी तरह से समझ सकते हैं और यही आपके लिए सही होगा। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए, क्योंकि जो अपने पति के प्रति वफादार होती हैं वे आपके फरेब में नहीं आएंगी। वे असल में दिल से नहीं दिमाग के सोचती हैं और लॉजिकली आप गलत प्रयास कर रहे हैं। वे इस बात को अच्छी तरह से जान जाएंगी और उनको तभी यह पता चल जाएगा कि आप खुद सही नहीं हैं, सिद्धांतों को फॉलो नहीं करते हैं। यदि आप खुद सिद्धांतों को फॉलो करने वाले होते तो आप किसी शादीशुदा महिला को पटाने का प्रयास नहीं करते।
लेकिन आपको डरने की ज़रूरत नहीं है। इस तरह की महिलाएं लगभग ना के बराबर होती हैं। अधिकतर आपको इस तरह की महिलाएं मिलेंगी जो कि काफ़ी आज़ाद ख्यालों की होती हैं। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं। यही आपके लिए सही होगा। असल में जो आज़ाद ख्यालों की महिलाएं होती हैं वे दिमाग से नहीं दिल से सोचती हैं। उनको दिखावा काफ़ी पसंद होता है। वे चीज़ों की गहराई के अंदर नहीं जा सकती हैं, इसलिए वे आपको कभी भी गलत साबित नहीं कर सकती हैं। यही कारण होता है कि उनको पटाना काफ़ी आसान होता है। याद रखें, कोई महिला यदि पढ़ी लिखी है तो इसका मतलब वह लोयल होगी, यह जरूरी नहीं है और बहुत हद तक ये संभव नहीं होता है। असल में यहाँ पर विचारों की समानता का मतलब होता है जो महिला जैसा चाहती है आपको कुछ समय के लिए वैसा ही बनना होगा, तभी आपको वह पसंद करेगी। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं, वरना फिर आप उसको पटाने के अंदर सफल नहीं हो पाएंगे। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं। यही आपके लिए सही होगा। महिला के दिल में जगह बनाने के लिए प्रयास करें। दोस्तों याद रखें, गधे को गधा और घोड़े को घोड़ा, चूहे को चूहा ही पसंद आता है। चूहे और घोड़े की दोस्ती नहीं हो सकती है। इसका मतलब यह है कि आपको इस प्रकार का ढोंग करना होगा कि आप उस महिला की विचारधारा से मेल खाते हुए हैं। मतलब जो वह महिला चाहती है आप वही सब कर सकते हैं। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। यदि आप चाहते हैं कि महिला लोयल हो तो आप इसकी उम्मीद नहीं कर सकते हैं। जो महिला आपके पति की नहीं हो सकती है वह आपकी भी नहीं हो सकती है। इसलिए इस तरह की महिला से लड़के लोग भी दिल नहीं लगाते हैं। वे बस कुछ समय के लिए बस महिला के साथ संबंध बनाते हैं और उसके बाद उसको छोड़कर चले जाते हैं। आप इस बात को समझ सकते हैं। तो आपको महिला के दिल में उतरने के लिए प्रयास करना होगा। अब आप किस तरह से उसके दिल में उतरेंगे ये पूरी तरह से आपके ऊपर निर्भर करता है। क्या जादुई ट्रिक आपको उपयोग करनी होगी, इसके बारे में तो आपको ही सोचना होगा। तो दिल में यदि आप एक बार जगह बनाने में सफल होते हैं तो उसके बाद आपको समझ लेना चाहिए कि महिला आपकी हो चुकी है। वशीकरण की मदद लेना कोई बुराई नहीं है। दोस्तों, प्रेम में सफलता प्राप्त करने के लिए वशीकरण आमतौर पर तंत्र का एक अच्छा तरीका है, लेकिन याद रखें हर महिला पर वशीकरण काम नहीं करेगा। वशीकरण भी उस महिला पर काम करता है जिसके दिल में पहले से आपके प्रति कुछ होता है।
जिन महिला के मन में आपके प्रति नफरत है, आप चाहकर भी वशीकरण उसका नहीं कर सकते हैं। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं और यही आपके लिए सही होगा। वशीकरण की अनेक विधियां मौजूद हैं, उनकी मदद आप ले सकते हैं और उसके बाद वशीकरण करने के बाद आपके लिए काफ़ी फायदेमंद चीज़ें होगी। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। जब आप वशीकरण करते हैं तो एक तरह से उस महिला के मन में आपके प्रति चाहत पैदा हो जाएगी। आप इस बात को समझ सकते हैं और यही आपके लिए सही होगा। तो वशीकरण की मदद आप ले सकते हैं और उसके बाद महिला के मन में चाहत पैदा कर सकते हैं। और एक बार यदि महिला के मन में चाहत पैदा हो जाएगी तो फिर वह आपके साथ संसर्ग भी करना आरंभ कर देगी। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। औरत को पटाने के उपाय महिला को घूमने के लिए लेकर जाएं। दोस्तों, आपको पता ही है कि शादीशुदा महिला को घर के अंदर काफ़ी अधिक काम करना पड़ता है, जिसकी वजह से वह बाहर घूमने के लिए नहीं जा सकती हैं। उनको घूमने का काफ़ी अधिक शौक होता है। आप इस बात को समझ सकते हैं। तो यदि आप थोड़ा पैसा खर्च करने के लिए तैयार हैं तो आप उस महिला को घूमने के लिए कहीं पर लेकर जा सकते हैं। यह एक तरह से देखा जाए तो महिला को इम्प्रेस करने का एक अच्छा तरीका हो सकता है। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं। जब आप महिला को घूमने के लिए लेकर जाते हैं तो वह आपको अपने आप ही पसंद करने लग जाएगी। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं। यही आपके लिए सही होगा। सबके सामने महिला से बात ना करें। दोस्तों, यदि कोई शादीशुदा महिला है तो आपको उसके साथ सबके सामने बात नहीं करनी चाहिए। जैसे वह कहीं पर अकेली खड़ी है और यदि आप उसके पास आते हैं और उससे बातें करने लग जाते हैं तो ये पूरी तरह से गलत हो सकता है। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं। तो हम आपको यही कहेंगे कि आपको शादीशुदा महिला से बात करने के लिए किसी एकांत स्थान को चुनना होगा। इस तरह का स्थान जहां पर उसे कोई देखे नहीं। आप इस बात को समझ सकते हैं। यदि आप उससे सबके सामने बात करते हैं तो फिर उसे डर रहता है कि कहीं यदि उसके पति ने देख लिया तो बहुत ही बड़ी समस्या हो जाएगी। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और यही आपके लिए सही होगा। महिला की हर बात को स्वीकार करें। दोस्तों, यदि आप किसी महिला के पति हैं तो फिर आपको उसकी हाँ में हाँ मिलाने की कोई भी ज़रूरत नहीं है।
क्योंकि आप उस महिला के पति नहीं हैं तो आप बस उसको पटाना चाहते हैं तो फिर आपको उस महिला की हाँ में हाँ मिलाना ही होगा। इसके अलावा आपके पास कोई चारा भी नहीं है। आप इस बात को समझ सकते हैं। तो वह जैसा बोलती है आपको उसकी बात से सहमत होना होगा। लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि प्यार के चक्कर में उसकी इलीगल बातों को आप मान लें, वरना आप कानूनी फेर के अंदर फंस सकते हैं। वैसे भी इस तरह की महिलाओं से आपको सावधानी बरतने की ज़रूरत है, नहीं तो आपका ही नुकसान हो सकता है। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए।